हेलो, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब प्लेटफॉर्म RAJASTHAN CLASSES पर। आइए दोस्तों एग्ज़ाम वाली क्लास को अपन पढ़ेंगे और एग्ज़ाम वाली क्लास जो कि सामान्य ज्ञान की क्लास आप सभी जानते हैं सुबह अपनी नौ बजे होती है दोस्तों। और ये सुबह नौ बजे की क्लास में आज हम पढ़ेंगे सामान्य ज्ञान प्रश्नोत्तरी भाग संख्या बत्तीस और इससे पहले कि अपन सारी की सारी पढ़ चुके हैं। और दोस्तों लास्ट प्रश्नोत्तरी जो रहेगी वो रहेगी तैंतीस और फिर अपने एक हज़ार क्वेश्चन कंप्लीट हो ही जाने वाले हैं। तो दोस्तों अगर आप कर रहे हैं वनपाल वनरक्ष पीटीटी या फिर या फिर रीट या फिर जो है पटवार ग्राम सेवक की तैयारी कर रहे हैं तो भैया इस क्लासेस के साथ जुड़े रहिएगा। बेहतरीन कंटेंट आपको सुबह शाम नौ बजे दोनों टाइम मिलता है और जीके का खजाना डेली लाइव आना भूल न जाना। देखिए दोस्तों कल आपसे मैंने क्वेश्चन किया था और इस क्वेश्चन पर मैंने आपसे ये भी पूछा था कि भाई इसके आ, साथ ही साथ आपको विवरणात्मक दृष्टि से भी बताना कि आपको जितनी जानकारी हो, है ना। तो भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में भाषाओं की संख्या जो है ना वो दोस्तों कितनी है, तो ये बाईस है। और दोस्तों बता दूं आपको बानवा संविधान संशोधन हुआ था, ठीक है, और ये हुआ था दो हज़ार तीन में। और दो हज़ार तीन में दो हज़ार तीन में कुल बाईस जो है भाषाएं ऐड हो गई थी। इससे पहले अठारह ही थी, वैसे शुरुआत में उन्नीस सौ पचास में चौदह ही थी, ये बढ़ते बढ़ते बाईस हो गई है। तो कल जिन भी भाई बहनों ने अच्छा जवाब दिया था ना, उनका कमेंट मैं आपके सामने पेश करना चाहूँगा। उसके बाद अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे RAJASTHAN CLASSES की पुरानी स्टूडेंट ने जवाब दिया है, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाओं को शामिल किया गया है। इसके बाद कोंकणी भाषा, मणिपुरी भाषा और नेपाली भाषा को उन्नीस सौ बानवे में जोड़ा गया था। हालांकि दो हज़ार तीन में बोडो, मोगरी व संथाली भाषा को जोड़ा गया था। बिल्कुल जवाब दिया, ऐसे ही आप सभी जवाब दे सकते हैं इसी प्रकार से जैसे नेहा शर्मा जी ने जवाब दिया है। भारत की आठवीं अनुसूची भाषा बाईस भाषाओं को शामिल किया गया और हाल ही में अगर बात की जाए दो हज़ार तीन में बोडो बोडो, डोगरी, मैथिली और संताली भाषाओं को शामिल किया गया। तो दोस्तों बिल्कुल जो है इस प्रकार से आप सभी ने जवाब दिए हैं, तो बिल्कुल सही जवाब आए हैं यहाँ पे, ठीक है। तो टीना जांगिड़ जी ने भी आठवीं अनुसूची के मूल रूप से चौदह भाषाएं थी, हालांकि अब जो बाईस है, आठवीं आठ नई भाषाएं शामिल की गई है, तो आपने भी जवाब अच्छा लिखा है। और दोस्तों यहाँ पर और भी कमेंट आप देख सकते हैं, काफ़ी अच्छे अच्छे कमेंट्स जो कि मनीषा सारस्वत जी ने भी वही कमेंट किया है, लेकिन यहाँ पे आपका है ना जो दो हज़ार चार की जगह दो हज़ार तीन होगा, है ना। और अगर हम बात करें और जो है ना जवाब आया है राम अवतार जांगिड़ जी, रूपल परियार जी, ये, ये सेम ही है, है ना।
नेक्स्ट अगर देखा जाए तो भंवरी ज्ञानी बीकानेर जी ने भी बिल्कुल अच्छा जवाब दिया है। और बिल्कुल दोस्तों यहाँ पर जो है आप भी जवाब दे सकते हैं। जिन भी भाई बहनों ने कल की क्लास में ऐसे जवाब नहीं दिए तो आपके कमेंट्स होंगे यहाँ पे, अगर आप अच्छा जवाब लिखते हैं तो। वैसे तो सभी भाई बहनों ने 22 तो सभी ने लिखा कि सर 22 भाषाएं, हालांकि अगर बात की जाए विवरणात्मक दृष्टि से तो आप भी ज़रूर लिखें। आइए दोस्तों आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। आज का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, दल बदल कानून भारतीय संविधान को किस अनुसूची में दिया गया था? दोस्तों जो दल बदल का कानून है ना, ये भारतीय संविधान को किस अनुसूची में दिया गया था? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा 10वीं अनुसूची में। ठीक है, 10वीं अनुसूची में दिया गया था दोस्तों, ध्यान रखना, अच्छा क्वेश्चन है बिल्कुल। आगे बढ़ेंगे और ये दोस्तों कौन से में हुआ था, अगर बात की जाए कौन से अनुसूची में, तो दोस्तों 10वीं, और 10वीं अनुसूची जो है ना ये इक्यानवे संविधान संशोधन और इक्यानवा व बानवा दोस्तों दोनों 2003 में ये संशोधन हुए थे। देखिए इक्यानवा संविधान संशोधन और बानवा दोनों 2003 में हुआ था। ठीक है, तो 2003 के तहत इसमें जो संशोधन किया गया। अगला प्रश्न, इनमें से कौन सा विषय केंद्रीय सूची में नहीं है? इनमें से कौन सा जो विषय है ना वो केंद्रीय लिस्ट में नहीं है? जनगणना, बैंकिंग, मजदूर संगठन या विदेशी ऋण। तो मजदूर संगठन इसमें शामिल नहीं है प्यारे साथियों। और मजदूर संघ कौन से में है? तो दोस्तों मजदूर संघ जो है समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है। वैसे आप सभी ने आ, कल पढ़ा ही था, है ना। तो ये कौन सी में आता है? ये समवर्ती में आता है दोस्तों, ध्यान रखना। अच्छा क्वेश्चन है, लॉक कीजिएगा। और अगला प्रश्न आता है नंबर दो, नौ सौ चौबीस में पूछा जा रहा है कि भाई भारतीय संविधान के कौन से संशोधन अधिनियम द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया है? पंच, भारतीय संविधान के किस संशोधन अधिनियम द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया गया है? तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा तिहत्तरवें संविधान संशोधन दोस्तों हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है, बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन है। और अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे, किस संवैधानिक संशोधन ने पंचायती राज संस्था को स्थापित किया? दोस्तों यहाँ पर प्रश्न क्या है कि कौन सी संवैधानिक संशोधन संवैधानिक संशोधन ने पंचायती राज संस्था को स्थापित किया? बहत्तरवें, इकहत्तरवें या फिर अठहत्तरवें या फिर तिहत्तरवें। तो क्वेश्चन तो सेम ही है, क्वेश्चन तो वही हो गया ना। तो राइट आंसर अपना सभी का हो जाएगा, क्या हो जाएगा? बोले सर डी ऑप्शन, तिहत्तरवां संविधान संशोधन। और दोस्तों आप सभी को याद होगा पंचायती राज संस्था को स्थापित किया था जवाहरलाल नेहरू ने। दोस्तों दो अक्टूबर, दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसाठ को स्थापना किसने की थी? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। बलवंत राय मेहरा, बलवंत राय मेहता समिति के आधार पर दोस्तों नागौर में की गई थी। त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का उद्घाटन किया गया था। अच्छा क्वेश्चन था ये। चलिए तो दोस्तों अगला प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है, दोस्तों ये भी सेम ही है लगभग, है ना, सेम ही क्वेश्चन था। नौ सौ सत्ताईस में कि नगर पालिका में महिलाओं के लिए कितनी सीटें आरक्षित होती है? नगर पालिका में महिलाओं के लिए कितनी सीटें आरक्षित होती है? तो दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? नगर पालिका में महिलाओं के लिए कितनी सीटें आरक्षित होती है? तो हमारा राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा एक बट्टे तीन हो जाएगा। और दोस्तों ये उन्नीस सौ बानवे में जोड़ा गया है और चौहत्तरवें संविधान संशोधन में, ठीक है। तो ध्यान रखना, अच्छा क्वेश्चन है, लॉक किया जाएगा। अगला प्रश्न भी आपकी स्क्रीन पे है, क्या हो जाएगा राइट आंसर? नगर प्रशासन का कौन सा प्रकार छोटे शहरों, शहरी क्षेत्रों का नियंत्रण करती है? नगर प्रशासन का कौन सा प्रकार जो है छोटे शहरों, शहरी क्षेत्रों का नियंत्रण करती है? जो कि इसमें राइट आंसर हम सभी का हो जाएगा, बोले सर बी ऑप्शन नगर पालिका परिषद हो जाएगा, ठीक है। और नगर स्वशासन की संस्थाओं को क्या कहा जाता है? नगर स्वशासन की संस्थाओं को नगर पालिका कहा जाता है। और नगर पालिकाएं दोस्तों तीन प्रकार की होती है, नगर पंचायत, नगर परिषद और नगर निगम। ये चीज़ भी आप सभी को ध्यान रखनी है। और अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, अभिव्यक्ति ग्राम सभा सही रूप में निरूपित करती है। अभिव्यक्ति ग्राम सभा सही रूप में निरूपित करती किसी गांव के बुजुर्ग नागरिकों को, किसी गांव की सारी आबादी को, पंचायत के लिए निर्वाचक मंडल को, या फिर पंचायत के निर्वाचित सदस्यों को। तो दोस्तों राइट आंसर हमारा हो जाएगा सी ऑप्शन, अभिव्यक्ति ग्राम सभा सही रूप में निरूपित जो होती है वो निर्वाचक मंडल के लिए, पंचायत के, है ना। चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे कि भारत में पंचायती राज प्रणाली संविधान के कौन से अनुच्छेद के निर्देश के अंतर्गत शुरू की गई थी? और ये पंचायती राज प्रणाली आप सभी ने पढ़ लिया कि सर ये जो है ना, ये अपने नागौर में बगदरी गांव में दोस्तों चालीस अनुच्छेद कौन सा है, चालीस अनुच्छेद के तहत है जो ये किया गया है, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है। और ये कदम जो उठाया गया ना, ये स्वायत्त शासन की शक्ति प्रदान करने के लिए कदम उठाया गया था। और अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, पूछा यह जा रहा है कि पंचायती राज व्यवस्था शासन के कितने स्तरों में विभाजित है? तो प्यारे साथियों ये अपन ने पढ़ लिया है, ठीक है। मैं आपको बता दूं दोस्तों, मैंने बताया आपको त्रिस्तरीय है ना, तो त्रिस्तरीय है तो दोस्तों तीन हो जाएगा, ठीक है। इसमें पहला तो है अपना ग्राम सभा, पहला कौन सा है, बोले सर ग्राम सभा है। दूसरा कौन सा है, ब्लॉक। ब्लॉक को हम क्या कहते हैं, पंचायत समिति कहते हैं, पंचायत समिति कहते हैं। और तीसरा पहला हो जाएगा, दूसरा हो जाएगा और तीसरा है अपना जिला, जिला परिषद हो जाएगा। तो इस प्रकार से हम त्रिस्तरीय इसे कहते हैं दोस्तों, ध्यान रखियो। और अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, राइट आंसर क्या हो जाएगा, नंबर नौ सौ बत्तीस क्वेश्चन में आपकी स्क्रीन पे और इस प्रश्न का राइट आंसर, भारत में त्रिस्तरीय पंचायती राज प्रणाली का प्रस्ताव जो दिया था ना, वो किसने दिया था? दोस्तों इस क्वेश्चन को हर भाई हर बहन सही करेंगे, कोई गलत कर ही नहीं सकते।
बिकॉज ये क्वेश्चन बार बार अपनी जो है स्क्रीन पे आता है जब राजस्थान जी के हम पढ़ते हैं। तो बलवंत राय मेहता समिति दोस्तों, इन्होंने उन्नीस सौ सत्तावन में दोस्तों ये प्रावधान रखा था, लेकिन प्यारे साथी उन्नीस सौ उनसाठ में इनका प्रावधान जो है बिल्कुल पूर्ण रूप से अप्रूव हुआ। और इस समिति की बात करें ना अपन, जो बलवंत राय मेहरा समिति, इस समिति की स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में हो गई थी। उन्नीस सौ उनसाठ में यहाँ पर पंचायती राज व्यवस्था का शुभारंभ हुआ था। पंचायती, पंचायत समिति किसके प्रति अपने कार्यों के लिए जवाबदेह होती है? पंचायत समिति किसके प्रति अपने कार्यों के लिए जवाबदेही होती है? तो ग्राम पंचायत और ग्राम सभा नहीं होगा, पंचायत समिति है ना तो जिला परिषदों के प्रति जो है अपने कार्यों की जवाबदेही लेती है दोस्तों, ध्यान रखिए। अगला प्रश्न नौ चार चौंतीस, नाइन थ्री फोर आंसर देना है आपको जल्दी से। निम्नलिखित में से कौन सी संस्था पंचायत राज संस्था नहीं है? अब कोई गलत थोड़ी ना करेंगे, आसान सा तो क्वेश्चन है, कौन गलत करेंगे। देखिए ग्राम सभा तो अपन ने पढ़ लिया, ठीक है, और ग्राम पंचायत भी आती है, ग्राम सहकारी सोसाइटी नहीं आती साहब इसमें, है ना, इसमें न्याय पंचायत भी तो हो जाएगा। वैसे न्याय पंचायत कह लो दोस्तों, या फिर अपन ग्राम पंचायत कह सकते हैं, ठीक है। ये तीनों ही पंचायत राज संस्थाएं, ठीक है, जबकि ये जो है ना, ये इसका कोई कहीं पे उल्लेख नहीं है सहकारी सोसाइटी का। चलो अगला प्रश्न है, किस समिति आयोग ने केंद्र और राज्य संबंध की जांच की थी? इनमें से कौन सी समिति के आ, समिति या फिर आयोग के तहत केंद्र और राज्य संबंध की जांच की गई थी दोस्तों? तो राइट आंसर हो जाएगा अशोक मेहता नहीं होगा, इंद्रजीत नहीं होगा, सरकार या आयोग हो जाएगा। और सरकार या आयोग की मैं आपसे बात करूं तो उन्नीस सौ तिरासी में दोस्तों आ, इसकी स्थापना होती है, ठीक है। और इसने जो है ना जो रिपोर्ट सौंपी ना उन्नीस सौ अट्ठासी में सौंपी थी, ठीक है, तो ध्यान रखना, अच्छा क्वेश्चन है। रिपोर्ट इन्होंने उन्नीस सौ अट्ठासी में सौंपी थी क्या कि भाई केंद्र और राज्य के मध्य संबंधों की जांच करनी थी और सुझाव भी उन्होंने दिया था। नंबर नौ सौ छत्तीस आपकी स्क्रीन पे है, पूछा ये जा रहा है पंचायती राज प्रणाली पहले किन दो राज्यों में लागू की गई थी? पंचायती राज प्रणाली पहले किन दो राज्यों में लागू की गई थी? आंध्र प्रदेश और राजस्थान, असम और बिहार, अरुणाचल प्रदेश व उत्तर प्रदेश, पंजाब व चंडीगढ़। पंचायत राज प्रणाली पहले किन दो राज्यों में लागू की गई थी? तो दोस्तों यहाँ पे भी आपका राइट आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश व राजस्थान। हम सब जानते हैं कि राजस्थान में सबसे पहले और उसके बाद जो है प्यारे साथियों उसके बाद आंध्र प्रदेश में, ठीक है। अपने यहाँ पे कब हो गई थी? अक्टूबर में, और नवंबर में हो गई थी आंध्र प्रदेश में। तो दोनों की लगभग सेम ही जो है वर्ष में हुई थी, सन में हुई थी, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, लोकतंत्रीय विकेंद्रीकरण का आशय जो है ना वो क्या है, जल्दी बता दीजिएगा, राइट आंसर क्या हो जाएगा। लोकतंत्रीय विकेंद्रीकरण का आशय जो होगा ना वो देखिए संघीय सरकार इससे मतलब होगा, तात्पर्य होगा, या फिर संसदीय, या फिर लोकतंत्रीय, या फिर स्थानीय। तो सही जवाब अपना होगा स्थानीय सरकार, है ना। लोकतंत्रीय विकेंद्रीकरण का आशय जो है हमारा स्थानीय सरकार हो जाएगा। और स्थानीय मामलों में जनता की सक्रिय भागीदारी होना ये लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का मुख्य आशय है दोस्तों, ध्यान रखियो। और अगला प्रश्न नंबर 938 आपकी स्क्रीन पे है, देखिए जरा ध्यान देना। पंचायती राज किस सिद्धांत पर आधारित है? पंचायती राज जो है ना कौन से सिद्धांत पर आधारित है? सत्ता के विकेंद्रीकरण पर, सत्ता के एकीकरण पर, सत्ता के विकेंद्रणी, देखिए सत्ता के केंद्रीकरण है और यहाँ पर सत्ता के विकेंद्रीकरण, ठीक है, और द्विविभाजन कानून। तो राइट आंसर अपना होगा सत्ता के विकेंद्रीकरण पर दोस्तों, सही जवाब होगा, ठीक है। और वैसे मैंने आपको बता दिया जो भी था दोस्तों, जो जो था ना कि भाई 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसाठ को नागौर के बगधरी गांव में इसका शुभारंभ किया गया था। जवाहरलाल नेहरू ने अध्यक्षता की थी, बलवंत राय मेहता ने अध्यक्षता की थी और जवाहरलाल नेहरू की जो है यहाँ पर उपस्थिति में हुआ था, ठीक है। हालांकि अगर हम बात करें कि ये कब दोस्तों, तिहत्तरवें संविधान संशोधन मतलब कि उन्नीस सौ बानवे के द्वारा पंचायतों को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया था। और अगला प्रश्न है, भारत में आधारित भारत में आधारित लोकतंत्र निम्न में से कौन सुनिश्चित करता है, ये आप बता दीजिएगा राइट आंसर क्या होगा को। पंचायती राज व्यवस्था, अंतर्राज्यीय परिषद, या फिर राष्ट्रपति, या फिर जो है अपना सी एच जी। भारत में आधारित लोकतंत्र निम्न में से कौन सुनिश्चित करता है? तो पंचायती राज ही करती है भाई साहब। ये जो है ना भारत में पंचायती राज आधारित लोकतंत्र को सुनिश्चित करता है दोस्तों, ध्यान रखना। आगे बढ़ते हैं और नंबर 940 क्वेश्चन जल्दी से बता दीजिएगा आंसर क्या हो जाएगा। स्थानीय सुशासन संस्था से निर्वाचित पदधारकों को हटाने का प्रत्याह्वान प्रत्या प्रत्याह्वान प्रावधान कहाँ लागू किया गया था? सबसे पहले देखिए मध्य प्रदेश या फिर केरल या हरियाणा या फिर बिहार। स्थानीय सुशासन संस्था से निर्वाचित पदधारकों को हटाने का प्रत्याह्वान प्रावधान जो है ना ये किया गया था अपने मध्य प्रदेश से, एमपी से किया गया था, ध्यान रखना। और 941 नगर निगम का अध्यक्ष कौन होता है? इतना आसान क्वेश्चन पूछा है ना, तो भाई राइट आंसर क्या हो जाएगा?
दोस्तों देखिए, नगर निगम का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री, सरपंच, राज्यपाल, महापौर। महापौर को लॉक करेंगे हम, ठीक है। नगर निगम का ये अध्यक्ष होता है, इसे नगर प्रमुख भी कह सकते हैं हम, क्या नगर प्रमुख भी कह सकते हैं। और दोस्तों ये नगर निगम का जो है उच्चतम अधिकारी होता है और इसे हम मेयर भी कह सकते हैं। क्या मेयर भी कह सकते हैं। मेयर का मुख्य कार्य क्या होता है? निगम के विधायी और वैचारिक जो संबंध है उस परिषदों की बैठकों की अध्यक्षता वगैरह करता है। ध्यान रखना। अगला प्रश्न है, किसने यह कहा कि कोई भी राजनीति धर्म से रहित नहीं है? कोई भी राजनीति धर्म से रहित नहीं है, ये किसने कहा था? नेहरू ने, गांधी ने, विनोबा भावे ने या जयप्रकाश नारायण ने? दोस्तों यहाँ पे अपना राइट आंसर होगा गांधी, बी ऑप्शन। महात्मा गांधी जी ने कहा था कोई भी राजनीति धर्म से रहित नहीं है। और बहुत बढ़िया। अगला प्रश्न है, संघ लोक सेवा आयोग को रिपोर्ट किसको प्रस्तुत करनी होती है? जो संघ लोक सेवा आयोग होता है दोस्तों, संघ लोक सेवा आयोग ये रिपोर्ट अपनी किसको सौंपता है? तो संघ लोक सेवा आयोग अपनी रिपोर्ट जो है ना राष्ट्रपति के समक्ष प्रस्तुत करता है, लेकिन रखवाता कहाँ पे है? संसद में। तो राष्ट्रपति को प्रस्तुत करता है और रखवाता कहाँ पर है? संसद में रखवाता है, ठीक है। लेकिन इसमें आपका राइट आंसर ए ऑप्शन हो जाएगा राष्ट्रपति। और ये क्वेश्चन भी पूछा गया है दोस्तों और इसमें राइट आंसर ए ऑप्शन को ही माना गया। नंबर 944, क्या प्रश्न पूछा जा रहा है जरा ध्यान देना। निम्नलिखित में से भारत में किसका संशोधन विशेष बहुमत के द्वारा ही किया जा सकता है? तो यहाँ पर राइट आंसर किसका संशोधन विशेष बहुमत के द्वारा ही किया जा सकता है? तो दोस्तों नए राज्य का गठन नहीं होगा, संसद के सदस्य के वेतन भत्ता नहीं होगा, राष्ट्रपति का भत्ता नहीं, अनुच्छेद 368 के द्वारा संविधान का संशोधन, ठीक है। और अनुच्छेद जो है अपने पढ़ लिया 368 के अनुसार, ठीक है। तो अच्छा क्वेश्चन था ये और डिफिकल्ट भी था। और दोस्तों अब जो अपने जो क्वेश्चन है ना काफ़ी डिफिकल्ट लेवल जो इतना हो गया है कि पूछेगा ना यूपीएससी आरएस लेवल के भी ये क्वेश्चन हम पढ़ सकते हैं। राजस्थान का पहला राज्य है जिसने, राजस्थान का क्या, राजस्थान का पहला राज्य है, राजस्थान पहला राज्य है, ठीक है। राजस्थान पहला राज्य जिसने स्थानीय स्वशासन प्रारंभ किया, मंडल प्रणाली प्रारंभ की, चेयरपर्सन के लिए प्रत्यक्ष निर्वाचन, चेयरपर्सन का अप्रत्यक्ष निर्वाचन। दोस्तों राइट आंसर आप सभी जानते हैं, कोई गलत करेंगे नहीं, ए ऑप्शन को लॉक करेंगे हम सभी, ठीक है। 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसाठ को जवाहरलाल नेहरू, ये चीज़ें मैं आपको बता चुका हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन 946 पूछा क्या जा रहा है, जरा ध्यान दियो तो। अल्पसंख्यकों के लिए राष्ट्रीय आयोग किस वर्ष में बनाया गया था? अल्पसंख्यकों के लिए राष्ट्रीय आयोग जो है किस वर्ष में बनाया गया था, ये आपको बताना है। जल्दी बता दीजिएगा क्या ही हो जाएगा राइट आंसर। जी बिल्कुल, और सही जवाब हो जाएगा डी ऑप्शन 1992 में। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं।
दोस्तों सुपर फास्ट ही कर रहा हूँ मैं ज़्यादा तो, है ना। नंबर नौ सौ सैंतालीस क्या पूछा जा रहा है? महिलाओं के लिए सशक्तिकरण के लिए, महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए राष्ट्रीय नीति किस वर्ष में अपनाई गई थी? तो उन्नीस सौ इक्यानवे में, उन्नीस सौ पचानवे में या दो हज़ार एक में या फिर दो हज़ार पाँच में। तो दोस्तों महिलाओं के लिए सशक्तिकरण की नीति है ना दो हज़ार एक में अपनाई गई थी। कब? दो हज़ार एक में अपनाई, अपनाई गई थी। तो ये चीज़ भी आप साथ ही साथ रखेंगे ध्यान। और अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे, भारत में सूचना का अधिकार अधिनियम कब अधिनियमित किया गया? भारत में सूचना का अधिकार अधिनियम कब अधिनियमित किया गया? पंद्रह अगस्त दो हज़ार पाँच को, पंद्रह मार्च दो हज़ार पाँच को, या फिर पंद्रह जून दो हज़ार पाँच या फिर पंद्रह जुलाई। तो दोस्तों राइट आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा आपका सी ऑप्शन, पंद्रह जून दो हज़ार पाँच, है ना, पंद्रह जून दो हज़ार पाँच हो जाएगा। बिल्कुल आसान है। और आगे बढ़ेंगे, अगले प्रश्न को देखते हैं। नौ सौ उनपचास, नौ सौ उनपचास में ये पूछा जा रहा है कि भाई कौन सा अनुच्छेद भारतीय संसद को संविधान में संशोधन करने की शक्ति प्रदान करता है? अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, दो सौ बावन, दो सौ चौवन या दो सौ छप्पन। तो हमारा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा तीन सौ अड़सठ। कौन सा हो जाएगा? तीन सौ अड़सठ हो जाएगा, ठीक है। नौ सौ पचास नंबर क्वेश्चन। अब अपने रह गए हैं पचास क्वेश्चन और आगे के, और दोस्तों ये भी अपन अगली क्लास में कंप्लीट करने ही वाले हैं। भारतीय संविधान का कौन सा भाग केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में बताता है? तो दोस्तों राइट आंसर क्या हो जाएगा? आ, दोस्तों कौन सा भाग? भाग छः, भाग सात, भाग आठ या फिर जो है भाग नौ। दोस्तों कौन सा हो जाएगा? भाग आठ हो जाएगा, ठीक है। भारतीय संविधान का कौन सा भाग केंद्र शासित प्रदेशों के बारे में बताता है? तो भाग आठ, ध्यान रखना, अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं। और वैसे संघ राज्य क्षेत्र जो है अनुच्छेद दो सौ उनचालीस से दो सौ बयालीस की जानकारी भी प्रदान करता है हमें। और आगे बढ़ते हैं, ये अपने कौन सी बात की है? भाग आठ की बात की है। और अगर हम भाग पाँच की बात करें तो इसमें अनुच्छेद एक सौ बावन से लेकर लगभग दो सौ, लगभग क्या दो सौ सैंतीस ही होगा, एक सौ बावन से दो सौ सैंतीस तक ये अनुच्छेद पाँच में है, ठीक है, ध्यान रखियो। और अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है नंबर नौ सौ इक्यावन। कौन सी, देखिएगा, कौन सी जो है, कौन सी सरकार महिलाओं तथा पुरुषों को समान अधिकार तथा अवसर देने में विश्वास रखती है? कौन सी सरकार? नारीवादी, धर्मनिरपेक्षतावादी, जातिवादी।
इनमें से कोई नहीं। दोस्तों आसान सा क्वेश्चन है, क्योंकि ये कोई सरकारें नहीं होती, सरकार मात्र वही है जो लोकतंत्रीय सरकार होती है, ठीक है, लोकतंत्रीय सरकार होती है। और जिस देश में जो वो सरकार होती जो लोकतंत्र की सरकार मानी जाती है, और वही उस लोक के लिए एक आदर्श और एक सम्मान करने वाली सरकार होती है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे, निम्नलिखित में से कौन सा भारत सरकार का अंग नहीं है? तो इससे आसान और क्या होगा। अब टूट पड़ो इस प्रश्न पे, निम्न में से कौन सा भारत सरकार का अंग नहीं है? तो दोस्तों विधायिका है, कार्यपालिका है, न्यायपालिका है, ठीक है, तो मीडिया नहीं है, मीडिया नहीं है दोस्तों। वैसे केंद्र सरकार के तीन विशिष्ट अंग आप सभी जानते हैं, कार्यपालिका, न्यायपालिका और, और विधायिका, ठीक है, जबकि मीडिया जो है अलग है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे, रूसी क्रांति का प्रारंभ किस शहर से हुआ? बोले सर ये क्वेश्चन दे दिया आपने। जी बिल्कुल, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, अगर पूछा भी जाए तो आप भूलेंगे नहीं। रूसी क्रांति का प्रारंभ किस शहर से? तो सेंट पीटर्सबर्ग से हुआ था, 1917 से हुआ था ये दोस्तों, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। उस समय इस शहर का नाम पेट्राग्राड था, पेट्राग्राड था, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है कि चीन की मुक्ति के समय चीनी कम्युनिस्ट पार्टी का अध्यक्ष कौन था? दोस्तों ये बता दीजिएगा, राइट आंसर क्या हो जाएगा। ये एक दो क्वेश्चन ही होंगे जो कि थोड़े बाहर के हैं। चीन की मुक्ति के समय चीनी कम्युनिस्ट पार्टी का अध्यक्ष कौन था? तो दोस्तों ये था माओ जिडोंग। कौन था? सी ऑप्शन लॉक हो जाएगा। उन्नीस सौ चौवन में क्या पूछा जा रहा है कि भाई निम्न में से एक कानून महिलाओं के हित के पक्ष में है। कौन सा कानून जो है महिलाओं के हित के पक्ष में है? तो समान पारिश्रमिक अधिनियम, नागरिक अधिकारों के संरक्षण का अधिनियम, शरीर व्यापार मतलब निवारण अधिनियम। दोस्तों ये कानून महिलाओं के हित के पक्ष में है, तो राइट आंसर शरीर व्यापार या निवारण अधिनियम हो जाएगा राइट आंसर। और इससे दोस्तों है ना महिलाओं के हित के लिए उन्नीस सौ छप्पन में जो है ना छप्पन में अनैतिक व्यापार निरोधक अधिनियम पारित किया था, जिसके अंतर्गत महिलाओं के अनैतिक व्यापार पर क्या किया गया था, प्रतिबंध ले गया गया था। राइट आंसर सी ऑप्शन हो ही जाएगा यहाँ पे। अगला प्रश्न नौ सौ छप्पन है, त्रिभाषा सूत्र को सिफारिश किस समिति ने की थी? त्रिभाषा सूत्र की सिफारिश कौन सी समिति के द्वारा की गई थी दोस्तों, ये आपको बताना है। कोठारी आयोग होगा क्या, या दत्त समिति होगा, या फिर राजा मन्नार होगा, या फिर राज समिति। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा राइट आंसर होगा डी ऑप्शन कोठारी। और ये कौन से कोठारी? डॉक्टर दौलत सिंह कोठारी, दौलत सिंह कोठारी हो जाएगा राइट आंसर। क्लियर है। और दोस्तों अगर हम बात करें, ये कोठारी समिति का गठन भी इन्हीं के द्वारा किया गया था, ठीक है। और अगर बात की जाए कि भाई ये रिपोर्ट कब सौंपी थी, तो उन्नीस सौ छियासठ में इन्होंने अपनी रिपोर्ट सौंपी थी, ठीक है। तो ये चीज़ भी हो सकता है कि एग्जाम में प्रश्न पूछा जाए।
चलिए इसको भी छोड़िएगा। हाँ, ये क्वेश्चन बड़ा अच्छा है। आ, किस तंत्र में कुछ लोग अधिक लोगों पर शासन करते हैं? कौन से तंत्र में, कौन से तंत्र में दोस्तों? देखिए लोकतंत्र, राजतंत्र, एक तंत्र, धनिक तंत्र, अल्पतंत्र, जो भी तंत्र होते हैं ना, इसमें कुछ लोग अधिक लोगों पर शासन करते हैं, वो अल्पतंत्र होता है दोस्तों, ठीक है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है दोस्तों। ये क्वेश्चन थोड़े से है ना बाहर के हैं, मैं आपको यहीं के क्वेश्चन पूछूं तो बेस्ट रहेगा आपने। हाँ, ये लीजिएगा, नंबर नौ सौ चौंसठ आपकी स्क्रीन पे है। पूछा ये जा रहा है कि पंचशील के सिद्धांतों का प्रस्तावक जो था ना वो कौन था? ये प्रश्न आपसे पूछा जा रहा है। पंचशील के सिद्धांतों का प्रस्तावक जो था ना वो कौन था दोस्तों, ये आपको बताना है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सही जवाब अपना यहाँ पर हो जाएगा सी ऑप्शन, पंडित जवाहरलाल नेहरू को पंचशील के सिद्धांतों का प्रस्तावक कहा जाता है, ठीक है। और दोस्तों अगर हम बात करें लास्ट क्वेश्चन की, जिसका आंसर आपको बाहर आके कमेंट सेक्शन में देना है, और उम्मीद है कि आप ज़रूर देंगे इसका आंसर। और इस बार मैं आपको आसान सा क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, ज़्यादा कोई हार्ड नहीं है, और इसका जवाब आपको देना है। भारत की संसद ने पर्यावरण संरक्षण बिल किस वर्ष में पारित किया था? ये शायद मैं आपको कई बार बता भी चुका हूँ, है ना। भारत की संसद ने पर्यावरण या फिर कह सकते हैं पर्यावरण संरक्षण बिल किस वर्ष में पारित किया था? और दोस्तों उम्मीद है कि आपको क्लास शानदार लगी होगी, जानदार लगी होगी, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों काफ़ी हार्ड क्वेश्चन थे और मैं मान सकता हूँ कि हार्ड क्वेश्चन आपको समझ भी कम आ रहे हैं, और वैसे अपन पहली बार जिस भी क्वेश्चन को देखते हैं वो हमारे लिए हार्ड ही होता है। तो दोस्तों ये अपन जब रिवाइज के तौर पे पढ़ेंगे तो बिल्कुल आपका ये टॉपिक जो है क्लियर हो ही जाएगा। हम्म, और जो भी भाई बहनें पहली बार जुड़े हैं उन सभी का दिल से आभार, दिल से धन्यवाद और दिल से वेलकम है। और जिन्होंने लाइक नहीं किया वो लाइक ज़रूर करें। और कल की तरह इस प्रश्न का आंसर, इस प्रश्न का आंसर भी विवरण के हिसाब से देवें, विवरण से देवें, व्याख्यात्मक दृष्टि से देवें, जिससे कि मुझे पता चले कि आपका लेवल कितना है। हम्म, चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। जय हिंद, वंदे मातरम।